के चार्ट को एनालिसिस करेंगे आईसीटी की मदद से और देखेंगे कि नेक्स्ट वीक के लिए क्या लेवल इंपॉर्टेंट है हमारे ट्रेडिंग के लिहाज से। देखिए, मैं आपको बता दूं कि अगर आपको किसी भी चार्ट को एनालिसिस करना है तो आपको केवल अपने आप से दो बातें पूछनी है। अब दो बातें क्या हैं, तो पहले आप ये पूछिए कि अभी हमारा चार्ट कहाँ पे है, सीधा कि जैसे अभी हमारा निफ्टी है चौबीस हज़ार दस पे। और दूसरा क्वेश्चन आप अपने आप से ये पूछिए कि ये कहाँ जाना चाहता है। बस आप ये दो क्वेश्चन पूछ लीजिए, आपको सारा जवाब मिल जाएगा, सारा एनालिसिस आपका हो जाएगा। तो मैं अगर आपसे अपने आप से ये क्वेश्चन पूछ रहा हूँ कि अभी निफ्टी कहाँ है, तो चौबीस हज़ार दस पे, कहाँ जाना चाहता है वो अभी हम इस वीडियो में फाइंड आउट करेंगे, ठीक है। तो अगर आप मंथली कैंडल को देखेंगे, मंथली चार्ट को देखेंगे, तो यहाँ पे आपको एक बहुत बड़ी कैंडल मिलेगी। तो अगर इसके लेवल हम फाइंड आउट करने की कोशिश करें तो यहाँ पे हमको एक लेवल मिल रहा है जो कि है ये, ठीक है। ये हमारा एक वॉल्यूम इम्बैलेंस है और जो एरिया हमने चार्ट पे मार्क किया है ये वो वो ट्रेडिंग एरिया जहाँ पे कोई भी ट्रेडिंग नहीं हुई, मतलब यहाँ पे कोई भी वॉल्यूम नहीं है क्योंकि वीक वीक है, ठीक है। तो हमारा मंथली टाइम फ्रेम का हमको एक बाईस मिल चुका है। हम थोड़ा आगे चलते हैं। मैं आपको ये और बता दूं, जब ऐसे चार्ट होते हैं हमारे सामने जहाँ पे जो प्राइस है बिल्कुल लाइफ टाइम हाई पे बैठा हो, तो उसको एनालिसिस करना थोड़ा सा टिपिकल हो जाता है, क्योंकि ऊपर हमारे पास कोई भी लेवल नहीं है, नीचे ही सारे लेवल हैं और इतना अच्छा बुल रन चल रहा है, तो यहाँ पे आप शॉर्ट का प्लान भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे अभी मेरे पास ऊपर कोई भी लेवल नहीं है, तो मैं ये नहीं बोल सकता कि पच्चीस जाएगा, छब्बीस जाएगा, सत्ताईस जाएगा। हाँ, ये ज़रूर बोल सकता हूँ कि प्राइस यहाँ तक आएगा, सपोर्ट ले सकता है, उसके बाद एक बाइंग बने, ठीक है। तो ऊपर से ऊपर तो खुला आसमान है, ठीक है। तो अभी हमारे एक लेवल मिला है जो कि है आ, ये वाला पूरा जो रेक्टेंगल है ग्रीन कलर का, ये हमारा एक बाईस मिला है हमको, क्योंकि ये हमारा एक वॉल्यूम इम्बैलेंस है। अगर हम वीकली कैंडल पे जाएं, वीकली चार्ट पे जाएं, तो थोड़ा सा हमको और पिक्चर क्लियर होगी। तो यहाँ पे अगर हम इसको फिल्टर कर दें तो यहाँ पे हमको एक और वॉल्यूम इम्बैलेंस मिला है, ठीक है। तो ये हमारा एक और आ, आ, पार्ट मिल गया हमको चार्ट पे। तो अगर जो हमारा मंथली वाला तो उसको हम क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं, ठीक है। तो ये हो गया हमारा आ, एक और बाईस मिल चुका है हमको वीकली टाइम फ्रेम पे। और अगर हम थोड़ा सा और नज़र मारें तो आप बाकी कुछ भी नहीं है एज ऑफ now, ऊपर की तरफ भी कुछ नहीं है। तो ये हमारा हो गया वीकली टाइम फ्रेम का बाईस, ठीक है। वीकली भी कैंडल क्लोज हो चुकी है, मंथली कैंडल भी क्लोज हो चुकी है। अब चलते हैं हम थोड़ा सा डेली पे, ठीक है। डेली पे पिक्चर और थोड़ी क्लियर होगी। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो एक अच्छा मूव चल रहा है ऊपर की तरफ, ठीक है। तो ये हमारा पार्ट हमको मिल चुका है वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से। देखिए अगर आप डेली टाइम फ्रेम को भी अगर कंसीडर करेंगे और तो यहाँ पे आप देखिए एक Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ये पूरा इस वीक का सार है। तो बहुत अच्छा वीक हमको मिला है, ठीक है। एक हल्की सी पुल बैक के बाद में एक अच्छा वीक हमको मिला है। मंडे से नया वीक स्टार्ट हो जाएगा। आ, इस कैंडल पे हमने आपको पहले भी बताया था कि फ्राइडे को ये कैंडल पॉसिबल है क्योंकि वीकली क्लोजिंग है, वीकली कैंडल की क्लोजिंग है। अब देखिए अगर हम इस चार्ट को गौर से देखें तो ऊपर तो कुछ नहीं है। अभी हमको ये पता करने की कोशिश करनी है कि प्राइस कहाँ तक आ सकता है, ठीक है। तो अभी हम ये नहीं बता रहे कि हमको ट्रेड लेनी है, बस हम एक एक अजम अजम्पशन कर रहे हैं कि यहाँ पे प्राइस आ सकता है। तो देखिए पहला लेवल क्या है, एक तो लेवल हमारा ये है जो कि अगेन एक वॉल्यूम इम्बैलेंस है, ठीक है। आ, इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, ठीक है।
और, और मैं कुछ फाइंड आउट करने की कोशिश करूं चार्ट पे तो एक वॉल्यूम इम्बैलेंस हमको यहाँ मिल रहा है, ठीक है। ये दो वॉल्यूम इम्बैलेंस हमको मिल चुके हैं। यहाँ पे अगर हम देखें तो हमको एक एफ ई जी भी मिल रहा है, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। तो ये कुछ लेवल हमको मिले हैं डेली टाइम फ्रेम पे। तो ये भी अभी हमको कुछ भी क्लियर नहीं करने के मार्केट कहाँ जाएगा, बट ये एक हमको एक बाइस मिल चुका है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अभी हम थोड़ा सा और टाइम फ्रेम को कम करते हैं, फोर आवर पे चलते हैं और देखते हैं कि क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है प्राइस की, ठीक है। तो जो हमने डेली टाइम फ्रेम पर जो वॉल्यूम इम्बैलेंस मार्क किया था तो फोर आवर पे थोड़ा बहुत ज़्यादा, तो इसको हम और बड़ा कर देते हैं, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो हमको एक आ, एक बाईस और मिल चुका है फोर आवर के टाइम फ्रेम पे, जो कि है ये, ठीक है। आप देखते रहना गौर से मैं कर क्या रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक हमारा, और हमको अगर हम गौर से देखें तो ये वाले जो बाईस था ये भी हमारा क्या था, एक हमारा ये हमारा एफ वी जी था डेली टाइम फ्रेम पे, ठीक है। तो अभी जो की तो बना हुआ है, और ये वाला जो वॉल्यूम इम्बैलेंस था वो फोर आवर पे भी है और डेली पे भी था, ठीक है ना। तो इसको हम थोड़ा सा और टाइम फ्रेम को नीचे करेंगे। बाकी अगर हम गौर से देखें तो यहाँ पे अभी हमको और कुछ बाइज नहीं मिल रहा है, ठीक है। अभी भी पिक्चर क्लियर नहीं हुई है कि प्राइस कहाँ जाना चाहता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग बुल रन यहाँ पे आपको दिखा होगा पूरे वीक में। अगर हम और टाइम फ्रेम को लोअर करें, हाँ, तो अगर यहाँ पे कोई एफ वी जी है, एक दो तीन, हाँ ओके, ठीक है, तो ठीक है। अगर हम इसको यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे करते हैं और अभी हम आवरली पे चलते हैं, देखते हैं कि क्या पॉसिबिलिटी बन रही है, ठीक है। और हम प्रिडिक्ट करने की कोशिश करेंगे प्राइस कहाँ तक जा सकता है। तो देखें यहाँ पे अगर हम इसको फिल्टर करने की कोशिश करें तो ये एक एफ वी जी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक हमारा आ, ओके, ठीक है। तो अगर हम इस लेग को, पूरी लेग को खंगालें और देखें कहाँ पे हमारा क्या लेवल इंपॉर्टेंट बन रहे हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे एक वॉल्यूम इम्बैलेंस था वो ऑलरेडी टैप हो चुका है, यहाँ पे एक जो एफ वी जी था वो ऑलरेडी टैप हो चुका है। उसके बाद नीचे आइए, नीचे आइए, ये वाले पे ऑलरेडी एक वॉल्यूम इम्बैलेंस बन रहा है, तो इसको तो हम ऑलरेडी मार्क कर चुके हैं और, और इसको फिल्टर कर देते हैं, ठीक है। ये हो गया। उसके बाद उसके बाद उसके बाद अगर हम देखें तो यहाँ पे भी एक हमको एक एफ वी जी मिला, यहाँ पे भी हमको एक ऑर्डर ब्लॉक मिल रहा है, ठीक है। ये हमारा ऑर्डर ब्लॉक हो गया, एक दो तीन, ये एक हमारा क्या हो गया, ऑर्डर ब्लॉक हो गया, ये भी एक हमारा ऑर्डर ब्लॉक है, ठीक है। तो ये कुछ बाइज हमको मिले हैं अभी, तो इसको हम डिलीट कर देते हैं प्रीवियस वाले को जो हायर टाइम फ्रेम का था, तो ये मिल जाएगा क्योंकि हम लोअर टाइम फ्रेम पे आ चुके हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसी पिक्चर आपको नज़र आ रही है छोटे टाइम फ्रेम पे। अभी हम केवल वन आवर पे गए हैं, ठीक है ना। हाँ, और अगर हम इस जोन को देखें, इसको भी मैं एक मार्क कर लेता हूँ, ठीक है। बस नॉर्मली मैंने जनरली इसको मार्क किया, इसको कलर मैं दूसरा दे देता हूँ, इसको मैं येलो दे देता हूँ, ठीक है। ये हो गया, ये हमारी लेग है और हमको बस वेट करना है। अभी देखना है कि प्राइस कहाँ कहाँ लिक्विडिटी जो क्रिएट की है उसको कहाँ कहाँ हंट कर सकता है, इस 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 जोन पे, इस जोन पे, इस जोन पे। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जो एक मिनट में हाई टाइम फ्रेम में मुझे जाना पड़ेगा क्योंकि वहाँ पे मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल मिलने वाला है। वो क्या है दोस्तों, ये ठीक है, ये वाला जो लेवल है बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी यहाँ पर रेस्ट कर रही है, तो ये लेवल मैं नहीं भूल सकता, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल है मेरे लिए के लिए क्या सबके लिए, ठीक है। तो ये लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो मैंने इसको यहाँ पे मार्क कर लिया है। अभी हम देखेंगे, अभी देखिए मुझे यहाँ पे हाँ मैं चाहूँगा कि, कि प्राइस के ऊपर ना जाए मंडे को, अगर नहीं जाता तो मेरी एक बहुत अच्छा हाँ यहाँ पर पीडी बन जाएगा, पीडी, ठीक है। अगर मैं देखूँ कि प्राइस अगर हमारा इसके ऊपर नहीं जाता तो क्या डिस्काउंट पे है या प्रीमियम है, तो आप देख सकते हैं हाँ जो ये लेवल है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये इक्विलिब्रियम लेवल है। मैं चाहूँगा कि प्राइस हमारा ड्रॉप होकर इस लेवल तक आए, खैर छोड़ो वो अलग बात है। तो अभी हम वन आवर पे चलते हैं, ठीक है। तो मैं हाँ हमको यहाँ पे एक मेजर लिक्विडिटी वाला लेवल मिल चुका है जो कि है ये, ठीक है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी रेस्ट कर रही है, ये समझ लेना जो आ, रिटेलर यहाँ पे बाइंग में घुसे हैं उनका मोस्ट ऑफ का एसएल यहाँ पे है, ठीक है। तो एक हमको एक बहुत कंफर्मेशन जोन मिला है ये वाला कि प्राइस यहाँ तक रिट्रेस कर सकता है, ठीक है ना। मैं अब यहाँ पे क्या है, जो ये हमारे ऑर्डर ब्लॉक्स वाले एरिया मिले, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये हमने हायर टाइम फ्रेम से उठाए हैं और हम इनको फिल्टर करते हुए लोअर टाइम फ्रेम पे लाए। अभी हम इनको और फिल्टर करेंगे, ठीक है, बट हमको इंपॉर्टेंट लेवल मिल चुके हैं, ठीक है। अगर मैं देखूँ तो यहाँ पे भी आवरली पे भी एक और एफ अवेलेबल है जो कि टैप भी नहीं हुआ, ठीक है। तो मैं इसको भी यहाँ पे कंसिडर करूँगा और जो पुराना वाला उसको डिलीट कर दूंगा क्योंकि हम फिल्टर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे लेवल हैं जो कि ऑर्डर ब्लॉक के हैं, ठीक है ना। तो थोड़ा सा पिक्चर अभी क्लियर हुई होगी, बट यहाँ पे अगर आप गौर से देखेंगे तो यहाँ पे आ, अभी तक हमको इस जो ये ड्रॉप हुआ है, ड्रॉप क्या है, इस पे हम हमको कोई भी एमएसएस वगैरह नहीं मिला। तो अगर हम यहाँ पे देखेंगे कोई भी मार्केट शिफ्ट स्ट्रक्चर भी नहीं हुआ है, तो यहाँ पे हम इसको एमएसएस टाइप लिख देते हैं, ठीक है। ये हमारा एमएसएस स्ट्रक्चर है। तो ये यहाँ पे भी एक बहुत अच्छी लिक्विडिटी आपको मिलेगी, बट प्राइस ने अभी इसको टैप नहीं किया। इसको भी हम थोड़ा सा और लोअर टाइम फ्रेम पे चलेंगे और थर्टी मिनट पे एक बार देखेंगे कि प्राइस करना क्या चाहता है, ठीक है। तो अगर आप गौर करेंगे तो थर्टी मिनट पे भी एमएसएस नहीं हुआ है, ठीक है ना। तो यहाँ पे तो ये वाला जो जोन है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट जोन बन जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम थर्टी मिनट पे भी देखेंगे, थर्टी मिनट पे और फिल्टर करने की कोशिश करें तो ये वाले जोन का तो कोई वैल्यू बची नहीं क्योंकि यहाँ तक प्राइस आ चुका है। इसमें भी कोई हमारा ऑर्डर ब्लॉक वगैरह इतना अवेलेबल नहीं है, जो एफ था वो यहाँ पे टैप हो चुका है। उसके बाद अगर मैं देखूँ इस जोन पे देखूँ तो यहाँ पे छोटा सा एक एफ है, इसको मैं कंसिडर नहीं कर रहा। यहाँ पे एक छोटा सा हमारा एफ बचा हुआ है, ये वाला, ठीक है ना। तो ये भी एक हमारा जोन हो चुका है, ये ये, ठीक है। तो ये वाला एफ भी हमारा क्या नहीं हुआ, टैप नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे भी हमको एक और ऑर्डर ब्लॉक मिल चुका है, ठीक है। याद रखिए दोस्तों, आप ये मत सोचना कि जो मैं ऑर्डर ब्लॉक बना रहा हूँ कि प्राइस यहाँ पे टैप करेगा ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे टैप करेगा ऊपर चला जाएगा, यहाँ पे टैप करेगा ऊपर चला जाएगा, या यहाँ पे टैप की यहीं पे भी टैप करे ऊपर चला जाएगा।
ये जोन्स हैं जहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक्स अवेलेबल हैं, जो मेजर बाइंग आएगी प्राइस को वो यहीं से आने वाली है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आपको बाइंग की ट्रेड नहीं डालनी है, बस यहाँ पे एक आपको माइनर सा थोड़ा सा पुल बैक देखने को मिल सकता है अगर प्राइस डाउन आएगा, ठीक है ना। कि देखो प्राइस को हमेशा लिक्विडिटी की ही तलाश रहती है, तो यहाँ तक अभी तक हमने ये सब कुछ यहाँ पे क्या कर लिया है, रीबैलेंस कर लिया है, ठीक है। थोड़ा सा देखें तो यहाँ पे भी हमको एक मिल रहा है, ठीक है। तो हम जो बड़ी हायर टाइम फ्रेम की है उसको हम डिलीट कर देते हैं, ठीक है। ये कुछ हमारे को लेवल मिल चुके हैं थर्टी मिनट के टाइम फ्रेम पे। अगर हम फिफ्टीन मिनट के टाइम फ्रेम पे चले तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि अभी भी कोई भी एमएसएस नहीं हुआ है, मार्केट शिफ्ट स्ट्रक्चर नहीं हुआ है, ठीक है ना। इसमें किसी भी एंगल से नहीं हुआ, सब कुछ यहीं होना है, ठीक है। तो अभी तक हम सेफ हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लेवल मिल चुके हैं पूरे। अगर मैं आपको थोड़ा सा अब देखो जैसे हम छोटे टाइम फ्रेम पे आए तो यहाँ पे हमको काफ़ी ज़्यादा स्विंग्स पॉइंट मिल गए होंगे, ठीक है ना। तो एक स्विंग पॉइंट ये है, यहाँ पे एक लिक्विडिटी रेस्ट कर रही है, ठीक है, यहाँ पे लिक्विडिटी रेस्ट कर रही है और यहाँ पे लिक्विडिटी रेस्ट कर रही है और यहाँ पे भी लिक्विडिटी रेस्ट कर रही है। ये कुछ ऐसे पॉइंट है जहाँ पे लिक्विडिटी रेस्ट कर रही है। अगर आप इस पूरे स्विंग को देखेंगे, अगर प्राइस के ऊपर नहीं जाता तो ये जो जोन है हमारा, ये क्या हमारा इक्विलिब्रियम जोन है। तो आप ये समझ लीजिए अगर प्राइस इसके नीचे आएगा तो यहाँ पे आपको बाइंग बनेगी। ये जितने भी जोन है, आ, ये जितने भी जोन है हमारे, ये जितने भी जोन है, ये सब हमारे बाइंग वाले जोन है, ठीक है ना। तो प्राइस को यहाँ पे यहाँ तक आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी आपको करना क्या, देखो हम पंद्रह मिनट तक आ चुके हैं, ठीक है। सारे लेवल इंपॉर्टेंट हमने मार्क कर लिए हैं। मेजर लिक्विडिटी यहाँ पे अवेलेबल है, मेजर लिक्विडिटी यहाँ पे अवेलेबल है। और अगर आपको बाइंग भी करनी है तो यहाँ पे ट्राई कर सकते हो, बट मेजर लिक्विडिटी जहाँ पे आ, मैंने आपको बताया इस लेवल पे ही इंपॉर्टेंट है, तो वहीं पे आपको बाइंग करनी है, ठीक है। उसके बाद आ, वो भी प्रॉपर तरीके से कि बिल्कुल एम एस एस हो, ऑर्डर ब्लॉक को टैप करे उस तरीके से, ठीक है। देखिए अभी आपको करना क्या है, देखिए पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे देखो सबसे पहला जो सिग्नल मिलता है हमको छोटे टाइम फ्रेम पे मिलता है कि क्या होने वाला है। तो देखिए अगर आप देखेंगे तो इस पॉइंट पर हमारा क्या हुआ है, एम एस एस हो चुका है। अगर मैं देखूँ आपको, अगर मैं दिखाऊँ तो इस लेवल पर क्या हुआ है, एमएसएस हो चुका है, इस लेवल पे एमएसएस हो चुका है। और देखिए मैं आपको बताऊँ इस ऑर्डर ब्लॉक को टैप करके भी प्राइस हमारा डाउन जा चुका है। देखिए ये वाला, ठीक है, यहाँ पे टैप करके जा चुका है। अब देखिए जो पहला टारगेट है वो है हमारा एमएसएस, ये वाला, जो कि है किसका, आ, ये हमारा 15 मिनट का एमएसएस है और इवन शायद वन आवर का भी एमएसएस। तो ये लेवल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बता दूं मंडे को पॉसिबिलिटी पूरी यही है कि प्राइस इस लेवल को टैप कर सकता है, ठीक है। तो पहली ट्रेड बन रही है मंडे की, मैं आपको बता दूं केवल मंडे का मैं आपको अब बताने वाला हूं, ठीक है, कि मंडे को आपको करना क्या है। देखिए अगर हमारा प्राइस, देखिए एक लेवल ये हो गया हमारा, स्विंग ये हो गया, यहाँ की लिक्विडिटी भी इसने ले लिया, तो बहुत अच्छा चांस मिलेगा कि प्राइस हमारा फ्लैट ओपन हो और थोड़ा सा ऊपर जाए और हमारी जो लिक्विडिटी अवेलेबल है ये वाली, ठीक है, ये वाली या ये वाली, ठीक है, अगर प्राइस हमारा यहाँ कहीं आता है और इसको टैप करे तो आपको ट्रेड लेनी है कहाँ तक की, यहाँ तक की, ठीक है, ये आपको ट्रेड बनेगी।
<coughs> सॉरी, तो, तो यहाँ पे आपको मैंने अब लेवल बताया कि ये वाला, यहाँ से आपको शॉर्ट का प्लान करना। अगर प्राइस यहाँ पे आता है तो देखिए दो जगह से आपको शॉर्ट करना है, आप ऐसे यहाँ भी रख सकते हो या थोड़ा सा ऊपर भी रखोगे तो चलेगा, ठीक है। और जो टारगेट बनेंगे वो बनेंगे दोस्तों पहला एमएसएस, यहाँ से आपको पहले एमएसएस तक वो टारगेट रखना, इवन यहाँ तक भी रख सकते हो, बट बिल्कुल सेफ चलेंगे तो हमारा पहला टारगेट ये रहेगा शॉर्ट का। दोस्तों ये शॉर्ट टेम्परेरी होंगे, आपको बहुत लंबे होल्ड नहीं करने हैं। अगर मिलता है तो आप पोजिशनल पे भी ले सकते हो, ऑप्शन सेलिंग कर सकते हो हेजिंग के साथ में। तो ये पहला शॉर्ट का ट्रेड हमारा निकल के आ रहा है, ठीक है। कब लागू होगा दोस्तों, ऐसा नहीं है कि प्राइस आप ऐसे मत कर लेना कि हमारा मान के चलो आपने क्या किया कि हमारा जो प्राइस है यहाँ पे ओपन हुआ और इसको टैप किया और फिर ऊपर गया और फिर आप सेल कर रहे हो, तो उसका कोई मतलब बनेगा नहीं, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे वेट करना है पहले, ठीक है ना। आ, देखिए जब अगर प्राइस यहाँ पे बिल्कुल फ्लैट ओपन होता है, इसको टैप करता है, तब आपका टारगेट ये होगा, ठीक है। मान के चलो पहले ही एमएसएस हो गया, तो फिर जो करंट प्राइस होगा, प्राइस एक्शन बनेगा वो हम बताएंगे, बट जो एक जो एक पॉसिबल और बेस्ट सिनारियो वो यही है कि यहाँ से आपको क्या करना है, सेल करना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा मंडे का ट्रेड, ठीक है ना। अभी हमने आपको केवल एक शॉर्ट का ट्रेड दिया है। अब देखिए यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि प्राइस बहुत बड़ा gap up gap up open हो जाए और इसके सीधे ओपन हो जाए, तब भी हमारी ट्रेड क्या हो जाएगी, नल एंड वॉइड हो जाएगी। फिर जो करंट मार्केट सिनारियो होगा उसके हिसाब से हम देखेंगे। तो थोड़ा सा हम बड़े टाइम फ्रेम पे चलते हैं। तो यहाँ पे देखिए पहला एमएसएस होगा, यहाँ पे एमएसएस होगा, यहाँ से थोड़ी सी पुल बैक होगी, फिर आपको शॉर्टिंग मिल सकती है, यहाँ से एक पुल बैक होगा, फिर आपको शॉर्टिंग मिल सकती है। और प्राइस यहाँ तक तो तेईस हज़ार सात सौ बासठ तक तो आ, बिल्कुल पॉसिबिलिटी है प्राइस के जाने की, नीचे भी जा सकता है। अगर नेक्स्ट बाइंग आएगी तो इस जोन से आएगी, बट यहाँ तक ये जो छोटी छोटी लिक्विडिटी बनी हुई है, जो इंटरनल लिक्विडिटीज़ बनी हुई है, ये हिट होने के पूरे चांसेस हैं। क्योंकि देखिए यहाँ पे जो ट्रेंड लाइन थी, हाँ मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पे एक बहुत आपको एक स्टीप ट्रेंड लाइन दिख रही होगी, ये वाली, ठीक है, वो ऑलरेडी ब्रेक हो चुकी है, ठीक है ना। यहाँ पे ब्रेक हुई, यहाँ का एसएल उड़ाया, अभी नीचे गया, और थोड़ा सा एक बार और जो यहाँ पे सेल करके बैठे उनका एसएल हिट करने के लिए प्राइस ऊपर आ सकता है, इसीलिए ये वाले ऑर्डर ब्लॉक बिल्कुल एक्टिव है। और यहाँ पे ये वाला जो हमारा अगर प्राइस के भी ऊपर जाता है तो यहाँ पर भी इक्वल इक्वल हाई स्पेस से भी आप यहाँ पे शॉर्ट कर सकते हो। तो ये लिक्विडिटी लेने के बाद में प्राइस ड्रॉप हो सकता है, यहाँ तक ड्रॉप हो सकता है, आ, पहले एमएसएस तक था, दूसरे एमएसएस तक यहाँ तक भी ड्रॉप हो सकता है और इक्विलिब्रियम तक भी ड्रॉप हो सकता है। तो यहाँ पे बेटर टू है कि यहाँ पे आपको शॉर्ट का ही प्लान करना होगा मंडे को भी। तो मंडे का मैंने आपको बता दिया। अगर आप वीकली वाइज भी देख रहे हैं तो अभी थोड़े टाइम के लिए प्राइस एक पुल बैक दे सकता है, रिट्रेसमेंट दे सकता है, उसके बाद नया जो मूवमेंट आएगा वो आएगा, बट अभी के लिए एक रिट्रेसमेंट दे सकता है। तो यही एक हमारा जो बिल्कुल एक परफेक्ट एनालिसिस जो हम कर पाए वो यही है, ठीक है ना। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि देखिए यहाँ पे क्या हुआ है, आपको बताऊँ, एक बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे देखिए पूरा एक एक्युमुलेशन हुआ है, पूरा एक एक्युमुलेशन हुआ है, उसके बाद एक बहुत अच्छा मूवमेंट आया, ठीक है, मैं इसको मैनिपुलेशन मानूंगा। उसका प्राइस पूरे चांसेस हैं कि पूरा प्राइस आएगा इस लेवल तक, ठीक है, बट ये भी दूर की बात है, अपडेट कर दूंगा मैं, बट ये एक मेरा एक एनालिसिस है।
हाँ, एनालिसिस कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना।